Rakesh Tikait जी का क्या हाल होने वाला है या जनता का क्या हाल होने वाला है? मैं तो कह रहा हूँ Rakesh tikait को पुलिस ने उठा लेना चाहिए था अब तक, और ये रोड क्लियर हो, जो पब्लिक परेशान है उनको रास्ता मिले, काम रोजी रोटी पे जाए, दो दो घंटे लेट आ रहे हैं। बढ़िया थोड़ी कर रहा है ये, अच्छा थोड़ी कर रहा है ये, ये बिल्कुल गलत कर रहा है। मोदी ने इतना काम करा है जो अभी तक किसी भी नेता ने नहीं करा, ना Congress ने करा। ये Rakesh tikait का ड्रामा है। उनको सब जब जब दूसरी पार्टियों को देखा है कि इतने बड़ी हिंसा हुई है तो लोगों के चोट भी आई है, कितनी चोट पुलिस वालों के भी आई है, जनता के भी आई है, हॉस्पिटलों में एडमिट रहे, कोई पार्टी वाला आज तक कोई नहीं गया, ना केजरीवाल गया, ना राहुल जी गए, ना प्रियंका जी गई हैं, कोई भी नहीं गया। rahul gandhi ने अभी तक तो कोई उसको तो बोलने का तरीका भी नहीं है उसके पास। तो Rakesh tikait जी आगे क्यों नहीं रहे थे उस रोज़? Rakesh tikait जी को तो कहीं दिखाई नहीं दे रहे थे कि आगे आगे तो और ही और थे, दूसरी मरने वाले थे बस।
प्रताप सिंह जी, आपके पीछे बैंगन की खेती लगी हुई है और आप भी किसान हैं। ये बताइए मुझे कि Rakesh tikait जो अपने आप को किसानों का नेता कहते हैं और वो अब धमकियां दे रहे हैं और ये कह रहे हैं कि जैसा हमने 26 तारीख को किया था अब हम फिर से संसद, संसद को घेरेंगे और 40 लाख ट्रैक्टर लेकर आएंगे, तो ये कहाँ तक बात सही लगती है आपको?
ये बिल्कुल गलत है जो इस तरीके से दिल्ली के अंदर ट्रैक्टर ले जाना, लोगों को परेशान करना जो है ये बिल्कुल गलत है। अभी तो किसानों को ये ही नहीं पता हमारा मुद्दा क्या है, सिवाय टिकैत के। टिकैत आगे रहते हैं हमेशा, किसानों को बोलने ही नहीं देते वो, टिकैत ही रहता बस आगे। और जो भी कुछ है सब गलतियां टिकैत की है, जैसे रास्ते रोके हुए हैं, क्या ये कोई बढ़िया थोड़ी कर रहा है, ये अच्छा थोड़ी कर रहा है, ये ये बिल्कुल गलत कर रहा है।
तो अभी धमकियां क्यों दे रहे हैं, ये क्यों कह रहे हैं कि 40 लाख ट्रैक्टर लेकर आएंगे? आप भी एक
अब इसके साथ मुश्किल है कि जो आ जाएं ट्रैक्टर, ट्रैक्टर वाले कोई नहीं आएगा, जो भी आएंगे दस बीस होंगे इसी के ही अड़ोस पड़ोस के, मुजफ्फरनगर वगैरह के, और वैसे कोई नहीं आएगा। या पंजाब के जो हैं, पंजाब के भी किसान असली जो हैं वो कोई नहीं आ रहे, जो सब ऐसे ही हैं बस, जो किराए के आदमी हैं वो ज़्यादा हैं इसके पास।
तो ये क्यों धमकियां दे रहे हैं कि 40 लाख ट्रैक्टर लेके आएंगे और 26 तारीख को जो हुआ दिल्ली वालों सड़कें भी,
ये सब अपनी राजनीति का काम कर रहा है। ये सोच रहा है कि मोदी को गिराओ, कैसे भी गिराओ, किसी भी तरीके से आरोप लगाओ, अच्छा लगाओ या गलत लगाओ। पब्लिक को इतनी समझ नहीं, किसान इतना पढ़ा लिखा नहीं, किसान को जो है इतनी समझदारी नहीं कि टिकैत किसके लिए कर रहा है, क्या कर रहा है। ये किसानों के फ़ायदे की एक बात नहीं कर रहा है।
तो ये बताइए मुझे कि जिस तरीके से चीज़ें हो रही हैं, Rakesh tikait ये कहते हैं कि ये जो असली किसान है वो रोडों पर बैठा है। आप मुझे बताइए, आप भी असली किसान हैं, आपकी ये खेती है, इसके अलावा और भी खेती है आपकी, ये बताइए कि आप जाओगे रोडों पर बैठने इस तरीके?
नहीं, बिल्कुल नहीं जाएंगे, ना गए अभी तक, हम गए नहीं, हमें मालूम है कि ये क्या कर रहा है, बहुत परेशान कर रहा है लोगों को। हमारे भी सर्विस वाले हैं, बच्चे भी हैं हमारे, वो भी परेशान हैं, दो दो तीन तीन घंटे लेट आते हैं रोज़ाना, सब इसी की मेहरबानी से तो आ रहे हैं।
तो कोई बढ़िया काम थोड़ी कर रहा, अच्छा काम करे कोई। ये ये तो अपने बस राजनीति कर रहा, जो और हैं इसके साथ लगे हुए हैं, जो दूसरी आप पार्टी लगी है, Congress पार्टी लगी है, ये पार्टी Politics की बात आ गई है, ये ना कि किसानों का धरना है। ये सब पार्टी का, इसको बस सब मिलके ये सोच रहे हैं कि मोदी को हटाओ। मोदी ने इतना काम करा है जो अभी तक किसी भी नेता ने नहीं करा, ना Congress ने करा ना आपने करा। जित Congress इतने सालों से रही, अयोध्या का मसला हल, हल नहीं हुआ, कश्मीर का मुद्दा हल नहीं हुआ इनसे, इसने जो है चार पहली योजना में इसने सब मुद्दे हल कर दिए। अरे
आप मुझे ये बताइए प्रताप जी, आपकी उम्र क्या है?
मेरी उम्र सेवेंटी वन।
71। आप इकहत्तर साल के हैं, आपने काफ़ी सारे राज देखे हैं, तो आप मुझे ये बताइए कि जिस तरीके की राजनीति Rakesh Tikait कर रहे हैं, राहुल गांधी उनका साथ दे रहे हैं, अरविंद केजरीवाल भी साथ दे रहे हैं, और अब ये संसद घेरने की बात जो कह रहे हैं, फिर इसको लेकर क्यों नहीं समझाते Rakesh Tikait को ये बात गलत कह रहे हो? आम जनता को काफ़ी सारी चीज़ों की प्रॉब्लम होगी और जो छब्बीस तारीख को हिंसा हुई, ऐसी चीज़ें ना करें, धमकियाँ ना दें।
पूरे देश के अंदर, पूरे संसार के अंदर हमारे देश की बदनामी होगी। जो, जो लाल किले पे ये कांड हुआ है, क्या हमारा झंडा उतार के, तिरंगा झंडा उतार के फेंका गया, दूसरा झंडा लगाया गया, इससे बड़ी बदनामी और हमारे देश की क्या होगी? ये जनता को नहीं मालूम। ये हमारा हिंदुओं का देश है, हिंदुओं के ये तो नहीं होता, ऐसी संस्कृति तो नहीं है कोई भी हिंदुओं में कि जो इस तरीके से काम किए जाएं।
ये भी बताइए कि मुझे जिस तरीके की चीज़ें ये कर रहे हैं, ये क्यों कहते हैं कि हम सही कर रहे हैं, हम किसानों के साथ हैं? भला एक असली किसान संसद को जाके घेर सकता है? आपके पास भी ट्रैक्टर होगा, आपके पास भी खेती है, क्या आप अपने ट्रैक्टर को लेकर उन 40 लाख ट्रैक्टरों के साथ जाओगे?
हम बिल्कुल नहीं जाएंगे चालीस लाख के साथ। जो अगर हमसे इससे कहेगा ऊपर रोड पे चढ़ो, हम तब भी नहीं चढ़ाएंगे। हम उसके साथ ही नहीं है। हमारे हक का कोई भी किसान उसके पास नहीं गया, आज तक भी नहीं गया, तीन महीने हो गए। और जबकि हमारे नज़दीक बॉर्डर पे बैठे हुए हैं। हम तो और उसको गलत बताते हैं, सब हमारे सब किसान उसको गलत ही कहते हैं कि ये सब किसानों के लिए हित की बात नहीं हो रही है। किसानों के जो है इसने जो नियम बता बनाया है वो गलत नहीं बनाया है, बहुत सही बनाए हैं।
ये जो कानून आए सही है।
ये कानून आए हैं बिल्कुल सही बनाए हैं इसने।
अच्छा ये बताइए मुझे कि जिस तरीके से चीज़ें Rakesh Tikait कह रहे हैं, और Rakesh Tikait ये भी कहते हैं कि 40 लाख ट्रैक्टर और उन्हीं सड़कों पे चलेंगे जो चलाए गए थे, तो इन्हें ये नहीं दिखता कि ये धमकियां क्यों दे रहे हैं? आम जनता को किसी चीज़ों की प्रॉब्लम होगी।
ये चालीस लाख जो बता रहे हैं ये कि यहाँ ट्रैक्टर आएंगे, अब इनको पुलिस नहीं, पहले तो सब ये मोदी की मेहरबानी से ढील हो गई, ना पुलिस ने उनके ऊपर हाथापाई करी, ना डंडा इस्तेमाल करा। अगर अब आएंगे तो ये डंडे भी इस्तेमाल करने पड़ेंगे अगर ये देश के अंदर नुकसान पहुंचाएंगे।
आपने भी देखा होगा कि जिस दिन जो हिंसा हुई थी उसमें भी हमारे 400 तक के जो जवान थे वो घायल हुए थे और अस्पताल में थे। उसके बावजूद भी कोई राजनीतिक पार्टियां उन्हें देखने के लिए नहीं जाती, और बल्कि Rakesh Tikait जब रोने लगते हैं तो कहते हैं कि वो रो रहे हैं, उनके ऊपर दबाव बनाया जा रहा है।
ऐसा कुछ नहीं है, ये अपना ड्रामा दिखाता है।
ये rakesh tikait का ड्रामा है। उनको सब जब जब दूसरी पार्टियों को देखा है कि इतने बड़ी हिंसा हुई है तो लोगों के चोट भी आई है, कितनी चोट पुलिस वालों के भी आई है, जनता के भी आई है, हॉस्पिटलों में एडमिट रहे, कोई पार्टी वाला आज तक कोई नहीं गया, ना केजरीवाल गया, ना राहुल जी गए, ना प्रियंका जी गई हैं, कोई भी नहीं गया।
आप मुझे ये भी बताइए कि आपने जैसे कि अभी कुछ देर पहले जिक्र किया कि आप 71 यानी कि इकहत्तर साल के हो, आपने फिर से मैं बात को रिपीट करूंगी कि इतने सारे शासन देखे हैं, rahul gandhi जो आज ये कहते हैं कि हम किसानों के साथ हैं, तो क्या आपको लगता है कि इतने सालों में उन्होंने आपको कुछ लाभ दिया?
rahul gandhi ने अभी तक तो कोई राय, उसको तो बोलने का तरीका भी नहीं है उसके पास, तो उसको राजनीति के बारे में क्या बोलना क्या नहीं बोलना है, उसको बड़े छोटे का पर्दे का पता नहीं। मोदी जी उससे कितने बड़े होंगे, उनको भी इस तरीके से गलत बोल जाता है। हम तो ये कह रहे हैं अगर राजनीति राजनीति की जगह पर बोलने चालने का ढंग तो अच्छा होना चाहिए, किसी का सम्मान करना चाहिए।
तो फिर ये जैसे कि अभी आपने कहा कि हमारे लिए कुछ नहीं किया और अब वो ये कहते हैं कि हम किसानों के साथ हैं।
वो किसी के साथ नहीं है, वो अपनी राजनीति के साथ है, वो किसी के साथ नहीं है, ना किसानों के साथ है, वो सिर्फ अपनी राजनीति के साथ है। अपनी राजनीति चमका रहा है, झूठ बोलते हैं और ये काम करते हैं।
दिल्ली में इतनी तरीके की चीज़ें हो जाती हैं, फिर क्यों नहीं कहते कि दिल्ली में संसद को ना घेरा जाए?
अब अगर हमारी इतनी पावर हो तो हम तो कहें, पर हम तो यही कहेंगे कि गलत काम जो है गलत है।
संसद को घेर कर आखिरकार क्या साबित करना चाहते हैं, संसद को क्यों टारगेट किया बना जा रहा है? अच्छा, एक और बात है, लाल किले को लेकर rakesh tikait ये भी कहते हैं कि हमने तो लाल किले की बात की नहीं, लाल किला तो भूतों का घर है, भला इस तरीके की चीज़ें हो रही।
वो लाल किले पे क्यों गए थे जब भूतों का घर है तो वहाँ लाल किले जब इनको जो रूट दिया है उस रूट से जाओ, आराम से जाओ, कोई दिक्कत थोड़ी थी, पर ये उस रूट पे गए ही नहीं है, रूट ही चेंज कर दिया। टीवी में बराबर आता रहा कि इन्होंने हाथापाई करी और ज़बरदस्ती पुलिस के ऊपर को ट्रैक्टर चढ़ाए। जान तो सबको प्यारी है,
अब जिस तरीके की चीज़ें हैं छब्बीस तारीख को हुई, उसके बाद ये फिर संसद घेरने की बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि इतने सारे ट्रैक्टर आएंगे, आपको लगता है कि अब किसान इनका साथ देंगे?
कोई इनका साथ नहीं देगा, ना ही ये दिल्ली में घुसेंगे। ये तो सब धमकी है, बाहर से, बाहर से धमकी है, अंदर कोई नहीं घुसेगा अब, क्योंकि अब जो, क्योंकि पहले जो जितनी हमारी पुलिस ने ढील करी, अब वो पुलिस वाले ढील नहीं करेंगे।
क्यों नहीं घुसेंगे बताइए?
अगर उनकी गर्दन के ऊपर तलवार चल रही है, क्या वो कब तक सहन करेंगे? ऐसा नहीं हो सकता कि जो फिर करे।
तो फिर इन सारी चीज़ों को लेकर rakesh tikait क्यों नहीं कहते कि हाँ जो चीज़ें थी बीच में, जो लाल किले के दिन हुआ था वो गलत था, बल्कि ये कहते हैं कि BJP के गुंडों ने ये करवाया। जब उन लोगों को गिरफ्तार कर लेते हैं तो कहते हैं उन्हें छोड़ो।
राक, rakesh tikait जी आगे क्यों नहीं रहे थे उस रोज़? rakesh tikait जी को तो कहीं दिखाई नहीं दे रहे थे कि आगे आगे तो और ही और थे, दूसरी मरने वाले थे बस। rakesh tikait जी तो पीछे थे, उनका तो यही नहीं पता लग रहा कहाँ थे, नाम जरूर आता रहा उनका, पर जितनी रैली चली उसके अंदर rakesh tikait को कहीं नहीं देखा गया।
तो अब ये जब अगर ये इस बात की कौन जिम्मेदारी लेगा कि संसद पे जो घेराव करने की बात कर रहे हैं ये चालीस लाख ट्रैक्टरों की, अगर उस दिन भी ऐसी हिंसा हुई या फिर इस दिन भी उस उपद्रव मचाने की कोशिश की इन्होंने, तो उस बात की जिम्मेदारी कौन लेगा? धमकियां तो ये दे रहे हैं, जिम्मेदारी कौन लेगा?
जिम्मेदारी तो इसी को लेनी पड़ेगी।
और इसकी ज़िम्मेदारी पे भरोसा नहीं। जैसे पीछे हुआ है, जब एक रूट दे दिया हमें कि इस रूट से आपको जाना है, तो उस रूट से क्यों नहीं गए? आगे इनका भी विश्वास क्या है? विश्वास भी नहीं है। अरे
तमाम तरीके की चीज़ें हैं जो Rakesh Tikait करते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपको लगता है कि वो किसानों के नेता हैं?
नहीं, किसानों के नेता नहीं है, वो अपने नेता हैं। वो अपनी जो है किसानों को बेवकूफ़ बना के अपनी जो है अपने को चमका रहे हैं एक तरीके से, बस ये है।
ये कहते हैं कि मैं किसान हूँ, आपको लगता है कि एक किसान जिसके पास इतनी ज़्यादा संपत्ति है, सात पेट्रोल पंप हैं और वो किसानों की बात ही नहीं पहुँचने देते?
वो किसान कैसे हो सकता है? वो तो एक उद्योगपति हुआ। किसान ऐसे कहाँ होगा? किसान तो हमें जो यहाँ खेतों में लगे हुए हैं, मिट्टी में मिले हुए हैं, किसान ये हैं। ये किसान है, देखो शरीर के ऊपर कपड़े नहीं, इनको किसान कहते हैं। एक ये किसान है, पढ़े लिखे हो के होने के नाते भी फिर भी खेती करने, ये है किसान। एक दिन तो गए ही नहीं वहाँ टिकैत के पास, ये किसान है तो क्यों नहीं गए ये? टिकैत का समर्थन क्यों नहीं करा इन्होंने?
अच्छा, मुझे ये भी बताइए कि ये भी आदमी निकल के निकल के सामने आ रही है, ये भी कहा जा रहा है कि जो असली किसान है वो बॉर्डरों पर है और जो यहाँ खेतों में काम कर रहा है, और अगर आप असली किसान हो तो फिर आप गए क्यों नहीं? ये बात का भी रीज़न बताइए मुझे।
जब हम असली किसान हैं, हमें अपनी खेती से ही टाइम नहीं मिल रहा तो हम वहाँ जाके बैठेंगे? हमें अपनी रोटी रोटी रोजी कमानी है, बच्चों का ध्यान रखना है, जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनको भी पैसा चाहिए, वहाँ जाके बैठ जाएंगे तो यहाँ कौन करेगा? ये तो बताइए।
संसद को घेराव करके क्या साबित करना चाहते हैं Rakesh Tikait?
ये तो इनका अपना मसला है, क्या साबित साबित करना चाह रहा है ये। मैं तो इसके बारे में इतना नहीं जानता कि
क्योंकि धमकियां दे रहे हैं ना, धमकियां दे रहे हैं कि दिल्ली वालों हम तो सड़क घेर लेंगे, किसको धमकी दी जा रही है?
ये तो जनता को दी जा रही है, जनता परेशान हो, इसको मोदी को बदनाम होगा, बस ये है और कुछ नहीं है।
तो इस तरीके से मोदी जी बदनाम हो जाएंगे जिस तरीके की चीज़ें Rakesh Tikait कर रहे हैं।
जिसको मोदी को देनी है, जो असली हिंदू है वो तो वोट देगा। किसको? मोदी को।
अगर धर्म से हटकर भी हम देखें तो विकास के नाम पर वोट नहीं मिलेगा।
विकास के ऊपर तो सारी है ही है। जो इसने विकास किया है, इससे बड़ा विकास आज तक किसी भी नेता ने नहीं करा, किसी प्रधानमंत्री ने नहीं करा। फिर उसकी तो बड़ाई करते हैं जिससे किसी को कोई फ़ायदा होता है। मुझे अगर आप जो है रोज़ाना हलवा पूरी खिलाओगे तो मैं तो कहूँगा बहुत बढ़िया मैडम। तो तो ये है।
तो मतलब ये है कि अगर आप मोदी जी का नाम ले रहे हो तो आपने कहा कि विकास को लेकर उन्हें वोट दिया जाएगा, तो Rakesh Tikait ये क्यों कहते हैं कि दुश्मन है किसानों के तो मोदी जी?
नहीं, किसान ऐसे कोई नहीं दुश्मन बन जाता। हाँ, कोई गलती है तो उसके सामने लाओ ना कि भाई ये गलती है, गलती बताओ कि मोदी ने ये गलती करी है। बदनाम तो सब करते ही हैं।
ऐसा कुछ नहीं है जो किसानों के विरुद्ध हो।
ये बताइए, ये भी कहा जा रहा है कि ये जो कानून आया है, जो कृषि कानून आया है, ये काला कानून है। जब सरकार पूछती है कि हमें बताओ इसमें काला क्या है, तो फिर बताते क्यों नहीं राकेश?
क्यों नहीं बताते फिर? अगर किसान है, अगर तुम्हें उससे नुकसान है तो बताइए, बताते भी कोई नहीं। भैया ये कि कानून वापस लो, कानून वापस लो, बस ये है इनकी तो रट। इनको भी असलियत पता नहीं इस कानून का क्या है।
अच्छा, मुझे ये बताइए कि नब्बे से ज़्यादा दिन हो चुके हैं लोगों को रोडों पे बैठे हुए और आप rakesh tikait धमकियां देने लगे हैं, क्या आगे होने वाला है हाल इन लोगों का और जिस तरीके की चीज़ें चल रही हैं, rakesh tikait जिस तरीके की धमकियां दे रहे हैं?
rakesh tikait जी का क्या हाल होने वाला है या जनता का क्या हाल होने वाला है? मैं तो कह रहा हूँ rakesh tikait को पुलिस ने उठा लेना चाहिए था अब तक, और ये रोड क्लियर हो, जो पब्लिक परेशान है उनको रास्ता मिले, काम रोजी रोटी पे जाएं, दो दो घंटे लेट आ रहे हैं।
अच्छा, आपने बहुत सही बात की। यहाँ पे एक और चीज़ भी निकल कर सामने आई कि गाजीपुर बॉर्डर को लेकर rakesh tikait को अभी नोटिस भी दे दिया गया था कि खाली करो बॉर्डर, पर भी खाली नहीं हो रहा है।
ये शासन की, प्रशासन की जो है कमजोरी, अगर नोटिस दे दिया और फिर नहीं होता, खाली क्यों नहीं हो रहा?
बात क्या है कि अगर प्रशासन थोड़ी सी सख्ती दिखाएगा तो फिर बोलेगा कि मासूम किसानों को पीटा जा रहा है, ये किया जा रहा है, इस तरीके की चीज़ें सामने।
हमारे क्या ये तो कर, अगर क, ये तो करना ही पड़ेगा, आज नहीं करना पड़ेगा कल करना पड़ेगा। अगर ये नहीं मानते, एक समझाने से नहीं समझ रहा एक आदमी, बच्चे को स्कूल में पढ़ने के लिए भेजते हैं, अगर वो होमवर्क नहीं करके ले जाएगा तो टीचर तो ज़रूर उसको गर्म करेगा थोड़ा बहुत, तो इसको गर्म तो करना ही पड़ेगा जब अगर नहीं मानेगा तो।
तो मतलब आप चाहते हो कि rakesh tikait को कुछ समझदारी देनी चाहिए या फिर उन्हें गिरफ्तार कर ले देना चाहिए?
देखो ये सबसे पहली बात तो ये है कि उनको समझदारी देनी चाहिए, और नहीं देता है तो दूसरा रास्ता है ही है फिर तो।
बिल्कुल। दूसरा रास्ता क्या है?
दूसरा रास्ता उनको उठाएगी पुलिस, गिरफ्तारी का रास्ता है, और तो कोई है नहीं रास्ता। तीसरा रास्ता तो हमें कोई नज़र नहीं आ रहा। दो ही रास्ते।
तो यहाँ पे प्रताप जी से हमने बात की, जिनके ये पूरे खेत हैं, ये बैंगन लगे हुए हैं, उधर गोभी लगा हुआ था, तो ये इतनी खेती है इनकी और ये भी एक किसान है और इनका कहना है कि rakesh tikait अगर बॉर्डरों से नहीं हटते हैं और इसी तरीके से वो जनता को तंग करते हैं या धमकी देने की बात करते हैं, जैसे कि उन्होंने अभी कहा है कि वो संसद को घेरेंगे, तो आने वाले टाइम में पुलिस प्रशासन को भी इनको लेकर कड़ी सख्ती दिखानी पड़ेगी। और भी ज़्यादा अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ।